हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों, क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री एनसीईआरटी में मैं अब एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं, जिस चैप्टर का नाम है जैव अणु। इसके पहले भी दो चैप्टर शेष हैं, मतलब बोर्ड एग्जाम 2024 को जो टारगेट में आपको लेकर पढ़ा रहा हूं, तो इसके पहले जो चैप्टर समाप्त हुआ है एल्कोहल, फिनॉल और ईथर। अभी दो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मैंने जैसे हेलो एल्केन, हेलो एरीन वाला चैप्टर और एल्कोहल, फिनॉल, ईथर, ये चैप्टर मैंने करा दिया। अब मैं सोच रहा हूं एक बार यहां पे जैव अणु समाप्त कर दूं। ऐसा क्यों बच्चों? क्योंकि उधर आपके दो चैप्टर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, उसे आप रिवीजन करते चलो। 10 से 15 दिन में ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, बचेंगे दो चैप्टर, एक नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक, उसके मान लीजिए 6 से 7 लेक्चर हैं, ज्यादा ही नहीं उसमें, तो वो भी अब इसके बाद उसको खत्म कर देंगे। फिर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बचेगा एक चैप्टर, उसमें थोड़ा सा लंबा समय लगेगा। तब तक में क्या होगा कि आपका इधर जैव अणु भी कंप्लीट हो जाएगा, दो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो चैप्टर हैं वो जो हमने करा दिया वो भी कंप्लीट हो गया, उसे भी आप रिवीजन करते चलें, क्योंकि एक साथ मिक्स हो जाएगा। इसलिए बच्चों आप लोग जो हमने करा दिया उसे रिवीजन करते चलें, साथ में हम इसके क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे, बिल्कुल निश्चिंत रहें। आज हम शुरू कर रहे हैं जैव अणु, जिसमें हम देखेंगे बच्चों कार्बोहाइड्रेट्स, कार्बोहाइड्रेट्स के प्रकार। ये हमारा आज का टॉपिक है और क्वेश्चन बनता है यहां से कि जल अपघटन के आधार पर कार्बोहाइड्रेट्स के प्रकार को समझाइए। क्वेश्चन ऐसे ही बनता है, कार्बोहाइड्रेट्स किसे कहते हैं, ठीक है, जल अपघटन के आधार पर कार्बोहाइड्रेट्स के प्रकार बताओ, या स्टार्च का सूत्र बता दो आप, ठीक है, ग्लूकोज का सूत्र होता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं, क्योंकि 2024 में जो एमपी बोर्ड में आने वाला है वो किसी निश्चित पर्टिकुलर चैप्टर को नहीं दिया गया कि इस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव आएगा, कि इस चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे। इसलिए बच्चों आप लोगों को सारे चैप्टर पर फोकस करना पड़ेगा, मतलब हर चैप्टर से ऑब्जेक्टिव भी, हर चैप्टर से लॉन्ग क्वेश्चन भी और शॉर्ट क्वेश्चन भी ध्यान देना। इसलिए आप लोग किसी भी कदर से कोई भी टॉपिक आप छोड़ नहीं सकते, पहली बात। चलिए शुरू करते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स शब्द देखिएगा, का से होता है कार्बन, हा से होता है हाइड्रोजन, ठीक है बच्चों। तो कार्बोहाइड्रेट्स में कार्बन और हाइड्रोजन दो चीज तो रहता ही है, और वैसे भी जब भी आप हाइड्रोकार्बन पढ़ते हैं तो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बना हुआ यौगिक हाइड्रोकार्बन, लेकिन उसका जो सहयोगी होता है, जो कार्बन और हाइड्रोजन के पीछे पीछे चलता है, वो होता है ऑक्सीजन। आप लोग हाइड्रोकार्बन में कार्बन और हाइड्रोजन को ही पढ़ते हैं, लेकिन बच्चों उसके साथ में जो चलने वाला एक साथी जो कभी पीछा नहीं छोड़ता कार्बन और हाइड्रोजन का, वो है ऑक्सीजन। तो जब कार्बन और हाइड्रोजन और एक हमारा जो पीछे पीछे चल रहा होता है ऑक्सीजन, ये जो आपस में बनते हैं और जो आपका एक यौगिक बनाते हैं वो आपका कहलाता है कार्बोहाइड्रेट्स। कुल मिलाकर कार्बोहाइड्रेट्स किससे मिलकर बना होगा बच्चों? एक तो कार्बन, दूसरा हाइड्रोजन और तीसरा ऑक्सीजन। यानी जो भी कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं तीन चीजों से मुख्य रूप से बने रहते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बना हुआ यौगिक है, जिसका सामान्य सूत्र सी एक्स सामान्य सूत्र देखिएगा, Carbohydrates का सामान्य सूत्र है, इसमें हम संख्या बढ़ाते जाएंगे, सी एक्स एच टू ओ का होल बाय, मतलब यहां पर जैसे ग्लूकोज, सुक्रोज, फ्रक्टोज, इससे आधार पर हम डिनोट करते हैं। तो इस सामान्य सूत्र है, इससे इधर उधर भी हो सकता है, इसलिए आप परेशान ना हो। Carbohydrates की यदि परिभाषा पूछी जाती है तो आप सिंपल तरीके से लिख सकते हैं कि Carbohydrates क्या होता है बच्चों, कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का बना हुआ यौगिक है जिसका सामान्य सूत्र सी एक्स एच टू ओ का होल बाई होता है। इसका कोई पर्टिकुलर यदि डेफिनेशन की बात करें तो वैसे डेफिनेशन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। या कि ऐसा भी आपको देखने को मिल जाएगा कभी-कभी कि Carbohydrates ऐसे जैव अणु हैं जो पौधे तथा जंतुओं दोनों में उपस्थित होते हैं। सेलुलोज तथा स्टार्च पौधों में पाए जाते हैं और जैसे ग्लूकोज, सुक्रोज, फ्रक्टोज ये मानव शरीर में भी पाया जाता है। तो भाई साहब Carbohydrates की परिभाषा आप अपनी भाषा में दे सकते हैं। मैंने दो परिभाषा बता दिया। ऐसा भी बताओ आप लोग कि Carbohydrates ऐसे जैव अणु हैं जो पौधे तथा जंतुओं में दोनों में पाए जाते हैं। ये मुख्य रूप से कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन से बने हुए यौगिक होते हैं जिसका सामान्य सूत्र सी एक्स एच टू ओ का होल बाई। भाई एग्जाम में कैसे लिखना होता है ना, एग्जाम के लिखने के पर्पज से मैं बता रहा हूं कि आपको नंबर बराबर मिल जाए। और Carbohydrates की परिभाषा पूछी जाएगी तो एक नंबर में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है Carbohydrates किसे कहते हैं, जल अपघटन के आधार पर Carbohydrates के प्रकार। तो Carbohydrates एक जैव अणु है जो मानव तथा जंतु दोनों में उपस्थित होता है, ठीक है। ये कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बना यौगिक होता है जिसका सामान्य सूत्र सी एक्स एच टू ओ का होल बाई होता है। इतना क्लियर बच्चों? चलिए यहां पर एक और परिभाषा लिखा हुआ बच्चों कि जो Carbohydrates है एक प्रकार से पॉलीहाइड्रॉक्सी एल्डिहाइड है या तो कीटोन्स है जो कि जैव अणुओं से जल अपघटित होने के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं, ठीक है। ये आप लोग परिभाषा लिखना तो लिख सकते हैं कि जो आपका Carbohydrates होता है पॉलीहाइड्रॉक्सी एल्डिहाइड या तो पॉलीहाइड्रॉक्सी कीटोन है अथवा जिनके जल अपघटन कराने पर यौगिक प्राप्त होते हैं, ये आपके क्या है, Carbohydrates कहलाते हैं। चलिए प्रकार के बारे में बात करते हैं जो एग्जाम में पूछा जाता है। Carbohydrates मुख्य रूप से जल अपघटन के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। एक तो आपका मोनोसेकेराइड जिसे हम सरल शर्करा के नाम से कहते हैं, मोनो मतलब सिंगल, सबसे छोटा इकाई जिसे ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ये छोटा इकाई है बच्चों, ये मोनोसेकेराइड के अंतर्गत आता है। मतलब ये सबसे सरल Carbohydrates हैं जिनका जल अपघटन नहीं होता है, ये स्वाद में मीठे तथा जल में घुलनशील होते हैं। शर्करा का नाम ही, अभी जैसे मैं जल अपघटन के आधार पर बोल रहा हूं तो शर्करा, यहां पर मोनोसेकेराइड को सरल शर्करा बोलते हैं। अब जब शर्करा मतलब स्वाद के आधार पर जब बांटेंगे तो दो भाग होता हो जाता है, एक शर्करा और एक अशर्करा। भाई जैसे स्टार्च होता है पौधों में पाया जाता है, सेल्यूलोज जो होता है पौधों में पाया जाता है, वो मीठा नहीं होता है।
ठीक है, यदि हम ग्लूकोज सुक्रोज की बात करें तो ये बच्चों भोजन में पाए जाते हैं, ग्लूकोज भी सुक्रोज भी ये उपस्थित रहता है भोजन में, तो कहीं ना कहीं इसमें जो होता है मीठापन रहता है। तो स्वाद के आधार पर अलग से दो भाग हैं, शर्करा और अशर्करा। बाकी मोनोसेकेराइड जो होता है सरल शर्करा होता है, सूक्ष्म होता है। लेकिन जहां पर स्टार्च की बात करते हैं बच्चों तो इसमें कई सारे मोनोसेकेराइड के अणु जुड़े रहते हैं, तो वो स्टार्च का निर्माण करता है। तो यदि सिंगल हमारा छोटा है, एक छोटा सा हाइड्रोकार्बन, यानी कुल मिलाकर के सबसे छोटा सा अणु जिसे और हम भाग में विभाजित नहीं कर सकते। अच्छा, ये टूटेंगे तो अन्य यौगिक बना सकते हैं, जैसे ग्लूकोज टूटता है तो कार्बन डाइऑक्साइड बना सकता है, लेकिन वो कार्बोहाइड्रेट्स नहीं बनाएगा। यहां पर समझिएगा, नहीं बोल दो सर कि जो टूटता ही ना हो वो आपका हाइड्रोकार्बन है। अरे भाई यहां पर थोड़ा शब्द समझिएगा, टूटेगा लेकिन वो हाइड्रोकार्बन में नहीं टूटेगा। तो सबसे सूक्ष्मतम इकाई जो कि जल अपघटित नहीं हो सकता, ठीक है, या टूट करके वो फिर से वो कार्बोहाइड्रेट्स में बदल नहीं सकता, वो आपका होता है मोनोसेकेराइड या सरल शर्करा। यानी ऐसे पॉलीहाइड्रॉक्सी एल्डिहाइड या कीटोन की सूक्ष्मतम इकाई जो जल अपघटित नहीं होते उन्हें हम मोनोसेकेराइड या सरल शर्करा कहते हैं। ठीक है, ये सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जिनका जल अपघटन नहीं हो पाता। हम इसको और अच्छे तरीके से लिखना चाहें तो इस प्रकार लिख सकते हैं कि पॉलीहाइड्रॉक्सी एल्डिहाइड या कीटोन का सूक्ष्मतम इकाई जो कि अन्य सरल इकाइयों में जल अपघटित नहीं होता, सूक्ष्मतम इकाई जिसका जल अपघटन नहीं हो सकता, ये मुख्य रूप से छह कार्बन वाले एक प्रकार से यौगिक होते हैं जिन्हें हम मोनोसेकेराइड या सरल शर्करा के नाम से जानते हैं। ठीक है, दिक्कत तो नहीं है। मोनोसेकेराइड मतलब सूक्ष्मतम इकाई जो और जल अपघटित ना हो सके, हाँ टूटेगा। अब जैसे हमारे भोजन में ग्लूकोज मिल गया, वो टूट करके कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा देता है, ये तो क्लियर है, लेकिन ये जल अपघटित नहीं होता है, यानी कार्बोहाइड्रेट्स में और नहीं टूटता, वो आपका मोनोसेकेराइड है, मतलब सूक्ष्मतम इकाई, छह कार्बन वाला यौगिक सूक्ष्मतम इकाई हो सकता है वो मोनोसेकेराइड का। दूसरा आता बच्चों ओलिगोसेकेराइड। ओलिगोसेकेराइड मतलब बीच वाला, यानी दो से दस प्रकार के मोनोसेकेराइड आपस में मिल जाए, दो से दस मोनोसेकेराइड। सूक्ष्मतम जो इकाई है वो मोनोसेकेराइड, मोनो मतलब सिंगल, सबको पता है। ओलिगोसेकेराइड में क्या होता है, दो से दस मोनोसेकेराइड मिल जाते हैं तो आपका ओलिगोसेकेराइड बनाता है। और जब हम पॉलीसेकेराइड की बात करते हैं बच्चों तो कई सारी, जैसे ग्लूकोज फ्रक्टोज, यहां पर देखो C six H twelve O six, ये दोनों के फार्मूले, ग्लूकोज फ्रक्टोज, ये दोनों के दोनों मोनोसेकेराइड है। क्या बच्चों, मोनोसेकेराइड यानी सिंगल इकाई है मोनोसेकेराइड का। वहीं पे जब हम बात करते हैं कि मोनोसेकेराइड के दो से दस इकाई आपस में जुड़ जाएं तो फिर वो बना देते हैं बच्चों ओलिगोसेकेराइड। जैसे आपका सुक्रोज हो गया, सुक्रोज का सूत्र क्या होता है, जिसे शक्कर कहते हैं, C twelve H twenty two O eleven, C twelve H twenty two O eleven, ये आपका बच्चों किसका सूत्र है, शक्कर का।
और यदि कोई पूछ दे आपसे कि माल्टोज का सूत्र बताओ तो माल्टोज का भी वही होता है C twelve H twenty two O eleven. बताते चल रहा हूं ताकि आप लोगों को ऐसा ना हो कि बाद में बने ही नहीं, ठीक है। चलिए आगे हम देख सकते हैं, जैसे आपका रेफिनोज है सी एटीन, सी एटीन है, ठीक है, H thirty two O eleven. तो यहां पर लिख लेना बच्चों सी अठारह है, ठीक है, C eighteen H thirty two O eleven raffinose. तो आप देख सकते हो जो आपका मूल कार्बन था छह मोनोसेकेराइड का, छह में मतलब तीन का गुणा करोगे यानी तीन इकाई है इसमें मोनोसेकेराइड के। यहाँ ट्राइसेकेराइड में तीन मोनोसेकेराइड की इकाइयां जुड़े रहेंगी। स्टेकियोज में C twenty four H H forty two O twenty one. तो इनको याद करने की जरूरत नहीं है, एग्जाम के पर्पज से आपको ओलिगोसेकेराइड यदि लिखना है तो सीधा लिखना है कि इस प्रकार से कार्बोहाइड्रेट्स में दो से दस मोनोसेकेराइड इकाइयां आपस में बंध बना करके जुड़े रहते हैं या दो से दस मोनोसेकेराइड आपस में जुड़ करके ओलिगोसेकेराइड का निर्माण करते हैं। एग्जाम्पल में लिख देना सुक्रोज माल्टोज, ठीक है। जब हम पॉलीसेकेराइड की बात करते हैं बच्चों, पॉलीसेकेराइड में बहुत सारे कई इकाइयां रहते हैं, दस से भी अधिक बीस। जैसे स्टार्च में C six H ten O five का होल एन, जितना लंबा चौड़ा आप उसकी श्रृंखला बना दो वो स्टार्च हो जाता है। स्टार्च पॉलीसेकेराइड का सबसे बढ़िया उदाहरण है। मोनोसेकेराइड में क्या होता है, एकदम सबसे सूक्ष्मतम हाइड्रोकार्बन है जिसको हम जलापघटित नहीं कर सकते, तोड़ नहीं सकते और छोटा इकाई नहीं बन सकता। किसका? कार्बोहाइड्रेट्स का। ओलिगोसेकेराइड में दो से दस मोनोसेकेराइड जुड़ जाते हैं तो ओलिगोसेकेराइड बनाता है। वहीं पे पॉलीसेकेराइड की जब बात आती है बच्चों तो कई सारे मोनोसेकेराइड की इकाइयां जब जुड़ जाएं तो पॉलीसेकेराइड। जैसे आप स्टार्च देखो C six H ten O five का होल एन, मतलब होल एन का मतलब बहुत सारे, जितने भी जोड़ना चाहो जोड़ सकते हो। दूसरा आपका सेलुलोज है ही है, ठीक है, सेलुलोज स्टार्च वगैरह। चलिए ये क्लियर हो गया बच्चों, तीन प्रकार होते हैं, आप लोग लिख लेना, स्क्रीनशॉट ले लिया करो। और यदि इसका नोट्स चाहिए बच्चों तो हंड्रेड रुपीज चार्ज लगता है। ऑल चैप्टर के नोट्स प्रॉपर रूप से आपको दिए जाते हैं। अभी भी यदि आपने नोट्स नहीं लिया तो नोट्स ले लें, प्रॉपर रूप से तैयारी करते चलें। कंटेक्ट नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, इस नंबर पर कंटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। चलिए बच्चों आगे देखते हैं अपचायक प्रवृत्ति के आधार पर जो अपचयित हो जाए, जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, माल्टोज, लैक्टोज, ये टालेन अभिकर्मक या फेलिन विलयन में अपचयित हो जाते हैं। और जो अपचयित ना हो, टालेन अभिकर्मक या फेलिन विलयन में अपचयित ना हो, जैसे सुक्रोज, स्टार्च, सेलुलोज, तो आपके बच्चों अनअपचायक कहलाते हैं। देखिए यहां पर आपको यदि मैं कहूं कि इसका प्रयोग समझाऊं तो मेरे बस की बात नहीं है, इसे आप लैब में ही समझ सकते हैं। आपके पास टालेन अभिकर्मक होना चाहिए। जब इसको आप ग्रेजुएशन करते हैं बीएससी वगैरह, तब ये चीज आप वहां पर चेक कर सकते हैं परीक्षण में कि टालेन अभिकर्मक पर ग्लूकोज क्या रंग देता है, फ्रक्टोज क्या देता है, माल्टोज क्या देता है, लैक्टोज क्या देता है। तो ये आपका प्रायोगिक यानी लैब में आप इसका प्रैक्टिकली प्रूव कर सकते हो कि अपचयित होता है कि नहीं होता है। तो जो हमारे पास टालेन अभिकर्मक या फेलिन विलयन की उपस्थिति में जो भी हाइड्रोकार्बन अपचयित हो जाए उसे अपचायक हाइड्रोकार्बन बोलेंगे, और अनअपचायक जो अपचयित ना हो फेलिंग विलयन में उसे अनपचायक बोलेंगे, जैसे आपका सुक्रोज हो गया, स्टार्च या सेलुलोज। बाकी शर्करा स्वाद के आधार पर मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि स्वाद के आधार पर कार्बोहाइड्रेट्स दो प्रकार के होते हैं। स्वाद के आधार पर कार्बोहाइड्रेट्स दो प्रकार के होते हैं, एक तो शर्करा जो स्वाद में मीठा होता है और अशर्करा जो स्वाद में मीठा नहीं होता है। तो सुक-, आपका सुक्रोज यानी शक्कर जिसे बोलते हैं, सुक्रोज, ये भी आपका स्वाद में मीठा होता है। ग्लूकोज ये भी आपका स्वाद में मीठा होता है। फ्रक्टोज ये भी आपका स्वाद में मीठा होता है। और अशर्करा की बात करें बच्चों तो जो स्वाद में मीठा नहीं होता उसे हम अशर्करा कहते हैं, जैसे स्टार्च या सेलुलोज। ठीक है, तो कार्बोहाइड्रेट्स किसे कहते हैं यदि आपसे हम पूछे तो बताओ। ठीक है, आप लोग बता सकते हो बच्चों कि पॉलीहाइड्रॉक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रॉक्सी कीटोन होते हैं जो कि जैव अणु हैं, पौधों और जंतुओं में दोनों पाए जाते हैं। ये मुख्य रूप से कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है, जिसका सूत्र होता है सी एक्स एच टू ओ का होल बाई। अपने हिसाब से लिख सकते हो। ठीक है बच्चों, कार्बोहाइड्रेट्स की परिभाषा आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं कि कार्बोहाइड्रेट्स एक ऐसे जैव अणु हैं जो कि पौधों और जंतुओं दोनों में पाए जाते हैं। पॉलीहाइड्रॉक्सी एल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रॉक्सी कीटोन होते हैं जो कि हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। सी एक्स एच टू ओ का होल बाई इसका सामान्य सूत्र होता है। ओके, इसके प्रकार की बात करें तो अपचायक के आधार पर आपके दो प्रकार हैं, एक अपचायक और दूसरा अनपचायक। और स्वाद के आधार पर दो प्रकार, शर्करा, अशर्करा। मुख्य रूप से जल अपघटन के आधार पर प्रकार पूछा जाता है और एक बार नहीं कई बार भी पूछा गया है कि आपका मोनोसेकेराइड हो गया, ओलिगोसेकेराइड और तीसरा पॉलीसेकेराइड। तो ये तीन प्रकार आपको तैयार कर ही लेना है। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। डिस्क्रिप्शन पे हमारे ऐप का लिंक भी मिल जाएगा, ऐप के साथ जुड़ सकते हैं, डाउनलोड कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।